नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान इससे रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, group D, SSC, UP police, लेखपाल और आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है इसे ज़रूर सेंड कर दें, ठीक है। और ये टोटल जो फोर्टी प्लस क्वेश्चन है आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, दृश्यमान विकिरण की खोज किसने की थी? तो देखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, आइजक न्यूटन ने। आपको याद रखना है आइजक न्यूटन ने दृश्यमान विकिरण की खोज की थी। इसके अलावा यदि हम बात करें हेनरी बेकुरल की, तो देखिए हेनरी बेकुरल जो थे इन्होंने रेडियो सक्रियता की खोज की थी। हेनरी बेकुरल ने रेडियो सक्रियता की खोज की थी। विल्हेम रोंटजन की बात करें तो इन्होंने एक्स किरणों की खोज की थी। एक्स किरण की खोज किसने की थी? विल्हेम रोंटजन ने। सूक्ष्म या माइक्रो तरंगों की खोज किसने किया था? हर्ट्ज ने। सूक्ष्म या माइक्रो तरंगों की खोज किसने किया था? हर्ट्ज ने। और रक्त तरंगों की खोज किसने किया था? विलियम हर्शेल ने। विलियम हर्शेल ने और रक्त तरंग की खोज की थी। रेडियो तरंगों की बात करें तो इसकी खोज जो है मार्कोनी ने किया था। आपको याद रखना है, ये एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सी तंत्रिका तंत्र की मूलभूत संरचनात्मक एवं प्रक्रियात्मक इकाई है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा न्यूरॉन। न्यूरॉन जो है तंत्रिका तंत्र के मूलभूत संरचनात्मक एवं प्रक्रियात्मक इकाई है। इसके अलावा वृक्क की संरचनात्मक और प्रक्रियात्मक इकाई क्या है? नेफ्रॉन है, ठीक है। वृक्क यानी किडनी की संरचनात्मक और प्रक्रियात्मक इकाई क्या है? नेफ्रॉन है। न्यूरॉन की बात करें तो न्यूरॉन जो कोशिकाएं होती है ये शरीर की सबसे लंबी कोशिकाएं होती है। न्यूरॉन कोशिकाएं शरीर की सबसे लंबी कोशिकाएं होती है। एक्सॉन की बात करें तो एक्सॉन जो है एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक संवेदवाहक का संदेशवाहक का कार्य करता है। एक्सॉन जो होता है एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक जो है संदेशवाहक का कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित में से कौन सा डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है। कौन सा डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, एंड्रॉयड जो है ये डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। बाकी तीनों लिनक्स, मैक और विंडोज तीनों क्या है, ये डेस्कटॉप ऑपरेटिंग सिस्टम है। एंड्रॉयड की बात करें तो एंड्रॉयड जो है टच स्क्रीन मोबाइल फ़ोन जैसे स्मार्टफोन, टैबलेट आदि के लिए जो है गूगल कंपनी के द्वारा विकसित की गई ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। एंड्रॉयड जो है टच स्क्रीन मोबाइल फ़ोन जैसे स्मार्टफोन, टैबलेट आदि के लिए जो है गूगल कंपनी ने जो है विकसित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। गूगल कंपनी ने इसको विकसित किया है। ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉयड फ़ोन में इसका यूज किया जाता है। एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के सभी संस्करणों के नाम जो है मीठा भोजन के नाम पर रखे गए हैं, जैसे कि कप केक, किटकाट, ओरियो आदि। ये सब क्या है, ये मीठा भोजन के नाम पर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के संस, नाम संस्करण रखा गया है। कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण यहाँ पर हमने लिखे हैं जो एग्जाम में पूछा ही जाता है ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चन। तो माइक्रोसॉफ्ट डॉस यानी एम एस डॉस जो है ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। एप्पल का मैक ओएस, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज जिसमें विंडोज 95, 98, 2000, XP, Windows Vista, Windows 7 और विंडोज 10 ये माइक्रोसॉफ्ट विंडोज है। इसके अलावा Unix, Linux, Xenix, Google Chrome OS, Android OS जो कि मोबाइल फ़ोन के लिए है, सभी क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर चार है, प्रकाश संस्करण सॉरी प्रकाश संश्लेषण प्रकाश की उपस्थिति में होता है। किस रंग के प्रकाश की रेंज प्रकाश संश्लेषण की दर को सबसे कम प्रभावित करता है? तो प्रकाश संश्लेषण की दर को सबसे कम जो है ये हरा रंग प्रभावित करता है। ठीक है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कौन सा भारतीय उपग्रह समुद्र विज्ञान, तटीय और वायुमंडलीय अनुप्रयोगों के लिए डेटा एकत्र करता है? तो कौन सा है? तो ये है I R S P four. I R S P four जो है ये ये समुद्र भारतीय उपग्रह समुद्र विज्ञान, तटीय और वायुमंडलीय अनुप्रयोगों के लिए जो है डेटा एकत्र करता है। संकर तिलहनों की बुआई की वजह से संकर तिलहनों की बुआई की वजह से खाद्य तेल के उत्पादन में अचानक हुई वृद्धि को डैश क्रांति कहा गया है। तो इसको क्या बोला गया है? पीली क्रांति। याद रखना है आपको क्या बोला गया है, पीली क्रांति। सी आंसर हो जाएगा। भारत में तेलहन प्रौद्योगिकी मिशन की स्थापना कब हुई थी? 1986 में। भारत में तेलहन प्रौद्योगिकी मिशन की स्थापना कब की गई थी? 1986 में। दलहनी फसलों के उत्पादन हेतु कोबाल्ट आवश्यक तत्व है। दलहनी फसलों के उत्पादन हेतु कोबाल्ट जो है आवश्यक तत्व है। भारतीय कृषि अनुसंधान की स्थापना लॉर्ड कर्जन के काल में 1905 पूसा बिहार में हुई थी। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना 23 मई उन्नीस सौ उनतीस को की गई। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। सिक्किम जो है, सिक्किम पूर्ण जैविक सिक्किम पूर्ण जैविक खेती करने वाला भारत का पहला राज्य है। सिक्किम जो है पूर्ण जैविक खेती करने वाला भारत का पहला राज्य है। यहाँ पर हमने प्रमुख कृषि क्रांतियों के नाम लिखे हैं जो एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है।
हरित क्रांति पूछा जाए किससे संबंधित है? खाद्यान्न उत्पादन से। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा मछली उत्पादन से, रजत रेशा क्रांति कपास उत्पादन से, स्वर्ण रेशा क्रांति जूट उत्पादन से, सदाबहार क्रांति समग्र कृषि विकास से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सात है, हाइड्रोपोनिक्स किस प्रकार के कृषि को संदर्भित करता है? हाइड्रोपोनिक्स किस प्रकार की कृषि को संदर्भित करता है? तो ये जिसमें पौधों को खनिज पोषकों के विलयन में बिना मिट्टी के उगाया जाता है उसको क्या बोला जाता है? हाइड्रोपोनिक्स। जिसमें पौधों को खनिज पोषकों के विलयन में बिना मिट्टी के उगाया जाता है हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। बी आंसर हो जाएगा। एग्रोनॉमिक्स की बात करें तो एग्रोनॉमिक्स में भूमि व फसलों का प्रबंधन का अध्ययन किया जाता है। किसमें? एग्रोनॉमिक्स में। ठीक है, एग्रोनॉमिक्स में भूमि फसलों का प्रबंधन का अध्ययन किया जाता है। कृषि विज्ञान की महत्वपूर्ण शाखाएं यहाँ पर हमने लिखे हैं। एग्रोस्टोलॉजी की बात करें, एग्रोस्टोलॉजी इसके अंतर्गत जो है घासों का अध्ययन किया जाता है। एपीकल्चर, एपीकल्चर के अंतर्गत जो है मधुमक्खी पालन का अध्ययन, इसमें मतलब विज्ञान मधुमक्खी पालने की विज्ञान इससे संबंधित है। आर्बोरिकल्चर, इसके अंतर्गत जो है विशेष प्रकार के वृक्षों तथा झाड़ियों की कृषि जिसमें उनका संरक्षता और संवर्धन भी शामिल है। पेलियंटोलॉजी की बात करें तो सॉरी पेलियोबाटनी, पेलियोबाटनी की बात करें तो इसमें जो है पौधों जीवाश्मों के अध्ययन का विज्ञान है। फ्लोरिकल्चर, इसके अंतर्गत व्यापारिक स्तर पर फूलों की कृषि की जाती है। ओलेरीकल्चर की बात करें, जमीन पर फैलने वाली जमीन पर फैलने वाली विभिन्न प्रकार की सब्जियों की कृषि। और सिल्वीकल्चर की बात करें तो इसके अंतर्गत जो है वनों के संरक्षता एवं संवर्धन से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? सिल्वीकल्चर। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटरों पर प्रयोग किया जाने वाला डेटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं है? कौन सा कंप्यूटरों पर प्रयोग किया जाने वाला डेटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं है? तो देखिए एम एस वर्ड नहीं है, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस उपकरण निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने करने के लिए किया जाता है? देखिए ये भी क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए जो है बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। प्रमुख उपकरण और उनके अनुप्रयोग, प्रमुख उपकरण और उनके अनुप्रयोग यहाँ पर हमने लिखे हैं। डायनेमो की बात करें तो डायनेमो का जो कार्य होता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। सोलर सेल, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। और लाउड स्पीकर की बात करें तो विद्युत ऊर्जा को जो है ये ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। एक पेटाबाइट डैश के बराबर होता है, एक पेटाबाइट डैश के बराबर होता है तो ये दस सौ चौबीस टी टीबी के बराबर, टेराबाइट के बराबर होता है एक पेटाबाइट। ठीक है, एक पेटाबाइट दस सौ चौबीस टीबी के बराबर होता है, डी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ऑक्सीजन जो है ग्रीन हाउस गैस नहीं है। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन तीनों क्या है? ग्रीन हाउस गैस है। डैश भारत सरकार द्वारा ईमेल, आउटबाउंड डायलिंग और एसएमएस संदेशों के माध्यम से भारतीय नागरिकों से संपर्क करने हेतु तो प्रयोग की जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक प्रणाली है वो कौन सा है? ई संपर्क। क्या है? ई संपर्क है, बी आंसर हो जाएगा। एसएमएस की बात करें तो एसएमएस का पूर्ण रूप जो है हिंदी में इसको लघु संदेश सेवा, हिंदी में इसको लघु संदेश सेवा होता है इसका फुल फॉर्म। और अंग्रेजी में short message service, short message service SMS का फुल फॉर्म है। ईमेल का जनक रे टॉमलिंसन को कहा जाता है। ईमेल का जनक पूछा जाए किसे बोला जाता है? रे टॉमलिंसन को। इन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर में नेटवर्क के जरिए एक व्यक्ति से दूसरे को इलेक्ट्रॉनिक मैसेज भेजने के तरीके खोज निकाले थे। उन्नीस सौ अट्ठाईस में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ब्रिटिश सरकार के भू राजस्व बढ़ाने के लिए, भू राजस्व बढ़ाने के निर्णय के विरुद्ध डैश में हुए किसान आंदोलन का नेतृत्व किया, तो बारदौली में किया था। ठीक है, कहाँ किया था? बारदौली में किसान आंदोलन किए थे। किसान आंदोलन के नेतृत्व इन्होंने किया था। ठीक है, बारदौली सत्याग्रह भारतीय स्वतंत्रता स्वाधीनता संग्राम के दौरान जून उन्नीस सौ अट्ठाईस गुजरात में हुआ। बारदौली सत्याग्रह जो हुआ था भारतीय स्वाधीनता संग्राम के दौरान जून उन्नीस सौ अट्ठाईस गुजरात में हुआ। यह एक किसान आंदोलन था जिसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किए थे। इस सत्याग्रह आंदोलन के सफल होने के बाद वहाँ की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने सरदार बल मतलब वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान किया। ठीक है, वहाँ के जो महिलाएं थी मतलब ए, जो ये था किसान आंदोलन, इसके सफल होने के उपलक्ष्य में वहाँ की महिलाएं जो थी उनको इनकी ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि से सम्मानित किया, अलंकृत किया। याद रखना है किस वर्ष में ब्रिटिश सरकार द्वारा सात ब्रिटिश संसद सदस्यों के समूह साइमन कमीशन का गठन किया गया? तो साइमन कमीशन का गठन जो है 1927 में किया गया। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। साइमन कमीशन की बात करें तो ये तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को भारत आया। इसे वाइट मैन कमीशन भी कहते हैं। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को लाहौर में साइमन आयोग के विरुद्ध प्रदर्शन करते समय पुलिस की लाठी से लाला लाजपत राय घायल हो गए और बाद में उनकी जो है मृत्यु हो गई। ठीक है, इसी इसी आंदोलन के दौरान जो है प्रदर्शन करते समय जो है पुलिस लाठीचार्ज के शिकार हुए और उसके बाद जो है मतलब घायल होने के घायल हुए और उन, उसके बाद जो है इनकी मृत्यु हो जाती है। याद रखना है। साइमन कमीशन का बहिष्कार न करने वाले दलों में शामिल थे justice party, Punjab union unionist party. Punjab Kesari के नाम से किसे जाना जाता है? तो लाला लाजपत राय को कहा जाता था पंजाब केसरी। चियापास पठार किस देश में स्थित है? चियापास पठार किस देश में स्थित है? तो देखिए मैक्सिको में स्थित है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। विश्व के प्रमुख पठार, ठीक है, यहाँ पर हमने विश्व के प्रमुख पठारों के नाम लिखे हैं। पहला ग्रीनलैंड का पठार ग्रीनलैंड में है। एशिया माइनर तुर्की में है। पामिर का पठार चीन तिब्बत में है। मेसेटा का पठार स्पेन आइबेरिया में है। यूकन अलास्का का पठार अमेरिका कनाडा में है। बोलीविया का पठार बोलीविया में है। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर को मनाया जाता है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस यहाँ पर हमने लिखे हैं, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। विश्व बंधुत्व एवं क्षमा याचना दिवस, विश्व बंधुत्व एवं क्षमा याचना दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। विश्व पर्यटन दिवस सत्ताईस सितंबर को। ओजोन परत संरक्षण दिवस सोलह सितंबर को। विश्व शांति दिवस इक्कीस सितंबर को। विश्व प्रकृति दिवस तीन अक्टूबर को। विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर को। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है।
केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है? केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो ये कर्नाटक में स्थित है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। पानीपत की तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई? पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में लड़ी गई। डी आंसर हो जाएगा। पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी तो ये मराठा और अहमद शाह अब्दाली के अब्दाली के सेना के बीच हुआ था ये युद्ध। इस युद्ध में इस युद्ध में जो है मराठों की हार हुई थी। अहमद शाह अब्दाली की बात करें तो अहमद शाह अब्दाली का वास्तविक नाम क्या था? अहमद खां। अहमद खां इसका वास्तविक नाम था। इन्होंने आठ बार भारत पर आक्रमण किया। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? <clears throat> तो देखिए पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था इक्कीस अप्रैल 1526 में इब्राहिम लोदी एवं बाबर के मध्य हुआ था। पानीपत का दूसरे युद्ध पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को बाबर एवं हेमू के बीच हुई थी। बक्सर का युद्ध बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ। हल्दी घाट का हल्दी घाटी का युद्ध पूछा जाए तो 18 जून 1576 में हुआ और ये अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया इस युद्ध में। हल्दी घाटी का युद्ध जो कि 18 जून 1576 को हुआ, इस युद्ध में अकबर ने महाराणा प्रताप को हराया। बांडीवास का युद्ध पूछा जाए कि बांडीवास की जो लड़ाई थी वो कब हुई? 22 जनवरी 1760 को हुआ था। बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ में अंग्रेज एवं डच के मध्य हुआ था, बेडरा का युद्ध, याद रखना है। भारत का राष्ट्रीय भोजन क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारत का राष्ट्रीय भोजन क्या है? खिचड़ी, याद रखना है क्या है? खिचड़ी है। सी आंसर हो जाएगा। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पेरिस, फ्रांस में, याद रखना है। आंसर हो जाएगा डी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह निर्दिष्ट किया गया है कि राज्य ग्राम पंचायतों का संगठन करने के लिए कदम उठाएगा? तो कौन से अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 40 में, याद रखना है। अनुच्छेद 40 में यह निर्दिष्ट किया गया है कि राज्य ग्राम पंचायतों के संगठन का संगठन करने के लिए जो है कदम उठाएगा। सी आंसर हो जाएगा। 22 है, उन्नीस सौ सतासी में किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत गोवा की विधानसभा युक्त पूर्ण राज्य बनाया गया था और दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में गठित किया गया था? तो किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत? तो ये छप्पनवा याद रखना है, छप्पनवा संविधान संशोधन के अंतर्गत। सी आंसर हो जाएगा। सड़क यातायात शिक्षा संस्थान भारत के किस शहर में स्थित है? सड़क यातायात शिक्षा संस्थान भारत के किस शहर में स्थित है? फैजाबाद में स्थित है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। ट्वेंटी फोर है, मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? तो देखिए ये सिंध में स्थित है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इनमें से कौन सा कथन सही है? तो देखिए यहाँ पर एक एक करके पढ़ते हैं। सुचेता कृपलानी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी, गलत है। सुचेता कृपलानी भारत की प्रथम महिला उपराष्ट्रपति थी, ये भी गलत है। सुचेता कृपलानी भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी, ये भी गलत है। और चौथा जो दिया गया, सुचेता कृपलानी किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी, मुख्यमंत्री थी प्रथम। तो यहाँ पर ऑप्शन डी जो है ये करेक्ट है, याद रखना है क्या है, ऑप्शन डी करेक्ट है। ब्रह्मपुत्र उन प्रमुख नदियों में से एक है जो कई सहायक नदियों के साथ कई देशों में प्रवाहित होती है। निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है? तो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी तमाशा नदी नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मध्यकालीन भारत में वीर नरसिंह, मध्यकालीन भारत में वीर नरसिंह इनमें से किस राजवंश शास, किस राजवंश के शासक थे? तो वीर नरसिंह जो थे ये तुलु राजवंश के शासक थे। ठीक है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। भारतीय लोगों के लिए अपेक्षाकृत अधिक स्वतंत्रता की मांग करने हेतु स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी। गया में स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? गया में स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? तो देखिए ये हुआ था उन्नीस सौ तेईस में। ठीक है, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। उन्नीस सौ तेईस में इलाहाबाद में चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के अंतर्गत जो है स्वराज पार्टी की स्थापना की। पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को गोरखपुर जिले में चौरी चौरा अग्निकांड हुआ और गांधी जी ने जो है असहयोग आंदोलन जो था इसको वापस ले लिया था चौरी चौरा घटना के कारण से। डेनमार्क की संसद का नाम क्या है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं संसद के नाम। तो डेनमार्क की संसद का नाम क्या है? फाकेटिंग। फाकेटिंग जो है डेनमार्क के संसद का नाम है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। प्रमुख देश और उनके संसद के नाम यहाँ पर हमने लिखे हैं। पहला दिया गया है नॉर्वे, तो नॉर्वे के संसद का नाम है स्टोर्टिंग। ठीक है, स्टोर्टिंग नॉर्वे के संसद का नाम है। कनाडा, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, इसके संसद का नाम है पार्लियामेंट।
तुर्की, तुर्की के संसद का नाम है Grand National Assembly. Switzerland Federal Assembly इसके संसद का नाम है। अफगानिस्तान के संसद का नाम है सूरा। मलेशिया के संसद का नाम है दीवान निगरा, दीवान निगरा मलेशिया के संसद का नाम है। बांग्लादेश जातीय संसद। इजरायल के संसद का नाम है नेसेट। भारत का पहला परमाणु विस्फोट स्थल पोखरण किस राज्य में स्थित है? भारत का पहला परमाणु विस्फोट स्थल पोखरण किस राज्य में स्थित है? तो पोखरण जो है ये राजस्थान में स्थित है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। 18 मई 1974 में पोखरण जो कि जैसलमेर राजस्थान में है, यहाँ पर जो है भारत ने स्वदेशी पहला परमाणु विस्फोट किया। ठीक है, 18 मई 1974 को पोखरण राजस्थान में स्वदेशी पहला परमाणु विस्फोट किया था भारत ने। पहला परमाणु विस्फोट, इसका कोड नाम क्या था? स्माइलिंग बुद्धा। स्माइलिंग बुद्धा इसका कोड नाम था। किस देश को जोगियों का देश है यानी हर्मिट किंगडम के नाम से जाना जाता है? किस देश को जोगियों का देश यानी हर्मिट किंगडम के नाम से जाना जाता है? तो ये उत्तर कोरिया को जाना जाता है। ठीक है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला जल विद्युत संयंत्र है? भारत का पहला जल विद्युत संयंत्र कौन सा है? तो देखिए यह है सिंदरापोंग जल विद्युत संयंत्र। सिंदरापोंग जल विद्युत संयंत्र जो है भारत का पहला जल विद्युत संयंत्र है। डी आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर हमने भारत के प्रमुख जल विद्युत केंद्रों के नाम लिखे हैं। भारत के प्रमुख जल विद्युत केंद्रों के नाम लिखे हैं। ये एग्जाम में के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है। टिहरी बांध, टिहरी बांध कहाँ पर बनाया गया है? उत्तराखंड में। कोयना जल विद्युत परियोजना ये कहाँ पर बनाई गई है? महाराष्ट्र में। श्रीशैलम आंध्र प्रदेश में बनाई गई है। नाथपा झाकरी हिमाचल प्रदेश में बनाई गई है। शरावती परियोजना कर्नाटक में है। इंदिरा सागर बांध ये कहाँ पर बनाई गई है? मध्य प्रदेश में। रोंग टोंग हाइडल पनबिजली संयंत्र हिमाचल प्रदेश में बनाई गई है। इडुक्की केरल में बनाई गई है। ऊपरी इंद्रावती उड़ीसा में बनाई गई है। तीस्ता बांध सिक्किम में बनाई गई है। इनमें से कौन सा सुधार आंदोलन वर्ष अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक के कार्यकाल के दौरान हुआ था? तो ये हुआ था सती प्रथा पर प्रतिषेध लगाया गया था। ठीक है, सती प्रथा का अंत राजा राम मोहन राय के साथ लॉर्ड विलियम बेंटिक ने मिलकर इसको समाप्त किया। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा डी, चौंतीस है। निम्नलिखित में से कौन सा बहुविखंडन प्रदर्शित करता है? कौन सा बहुविखंडन प्रदर्शित करता है? तो प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम प्रदर्शित करता है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। Twenty five sorry thirty five है।
शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना किस वेद में की गई है? शास्त्रीय संगीत के सिद्धांत की विवेचना किस वेद में की गई है? तो ये की गई है सामवेद में। याद रखना है किस वेद में? सामवेद में की गई है। बी आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? वियना ऑस्ट्रिया में स्थित है। वियना में स्थित है, याद रखना है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। शिक्षा जो प्रारंभ में शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया, किस संशोधन के माध्यम से किया गया था? तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है शिक्षा को राज्य सूची के विषय से समवर्ती सूची में जो है ट्रांसफ़र किया गया। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। वर्तमान में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है? तो देखिए आपको बता देना चाहूँगा कि आपके मन में उनतीस राज्य आ रहे होंगे, लेकिन अभी वर्तमान में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। याद रखना है वर्तमान में कितने राज्य हैं? उनतीस नहीं है, अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कोयला सॉरी कोयला का जलना कैसा परिवर्तन है? कोयला का जलना कैसा परिवर्तन है? तो देखिए इसको जलना जो है रासायनिक परिवर्तन है। कोयला का जलना रासायनिक परिवर्तन है। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। एक तत्व की संयोजकता किस पर निर्भर करती है? एक तत्व की संयोजकता किस पर निर्भर करती है? तो एक परमाणु की सबसे बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या पर, एक परमाणु की सबसे बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या पर निर्भर करती है एक तत्व की संयोजकता। जनजाति और राज्य के जनजाति और राज्य के निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो आपको मिलान इसमें गलत बताना है, कौन सा मिलान गलत है। तो देखिए पहला ही यहाँ पर गलत है, थारू जो है ये मध्य प्रदेश की जनजाति नहीं है। थारू की बात करें तो थारू जो जनजाति है ये नेपाल के तराई क्षेत्रों में पाई जाती है। थारू जनजाति कहाँ पाई जाती है? नेपाल के तराई क्षेत्रों में पाई जाती है। और भारत में पूछा जाए कि ये कहाँ पर पाई जाती है थारू जनजाति, तो भारत में उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार, ठीक है, इन तीन जगहों पर ये थारू जनजाति पाई जाती है। और बाकी ये तीनों करेक्ट हैं। अदि अदि जनजाति अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। इरोला जनजाति जो है केरल में और सहारिया राजस्थान में, याद रखना है आपको। दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर सनी की उपाधि धारण की थी? दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर सानी की उपाधि धारण किया था? तो ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। याद रखना है किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने किया था।
तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे लूसेंट सामान्य ज्ञान के important forty plus question. I hope कि वीडियो जो है आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है इसे ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑन रखें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।